प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज लोकसभा चुनाव के लिए नामांकन कर दिया है। उन्होंने वाराणसी लोकसभा क्षेत्र से नामांकन दाखिल किया है। प्रधानमंत्री मोदी इस बार तीसरी बार वाराणसी से लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं। इसके पहले पिछले दो चुनाव में उन्होंने रिकॉर्ड मतों के अंतर से वाराणसी से जीत हासिल की थी। अब तीसरी बार वे काशी से सांसद बनने की तैयारी में है। भारतीय जनता पार्टी का दावा है कि वो इस बार पिछले चुनाव के जीतों से भी बड़ी अंतर से जीत दर्ज करेंगे। सियासी दावों और रणनीतियों के पीछे क्षेत्र के कई समीकरण और उनके नंबर मुख्य वजह और बुनियाद होते हैं। प्रधानमंत्री मोदी के नामांकन से इतर आज हम इस वीडियो में ये समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर वाराणसी के नंबर गेम क्या कहते हैं, किसकी जनसंख्या यहाँ ज्यादा है, कौन सा फैक्टर चुनावी नतीजे को तय करने में अहम भूमिका निभाता है। नमस्कार, स्वागत है आपका Citizenpost में। मैं हूं मीनू वर्मा। भारत की धार्मिक राजधानी कहलाने वाली वाराणसी लोकसभा सीट पांच विधानसभा सीटों को मिलाकर बनी है। वाराणसी दक्षिण शहर, वाराणसी उत्तर, वाराणसी कैंट, रोहनिया और सेवापुरी। उन्नीस सौ सत्तावन के बाद से भारतीय जनता पार्टी ने सात बार इस सीट पर जीत हासिल की है और कांग्रेस के खाते में ये सीट पूरी छह बार जा चुकी है। उन्नीस सौ इक्यावन के बाद से सिर्फ एक बार यानी दो हज़ार तीन में ये सीट भारतीय जनता पार्टी के हाथ से फिसलकर कांग्रेस के पास गई थी। दो हज़ार नौ के बाद से इस सीट पर लगातार भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार की जीत होती आई है और अब ये भारतीय जनता पार्टी का गढ़ माना जाता है। वाराणसी के कुल मतदाताओं की बात करें तो इस सीट पर कुल 19.62 लाख मतदाता हैं, जिसमें से दस लाख पैंसठ हजार चार सौ पचासी पुरुष हैं, आठ लाख संतानवे हजार तीन सौ अट्ठाईस महिलाएं हैं और वाराणसी में एक सौ पैंतीस थर्ड जेंडर मतदाता हैं, जबकि बावन हजार एक सौ चौहत्तर मतदाता पहली बार अपने मताधिकार का इस बार इस्तेमाल करेंगे। आपको ये भी बता दें कि वाराणसी लोकसभा सीट पर कुल आबादी का पचहत्तर फीसदी शेयर हिंदू आबादी का है, वहीं बीस प्रतिशत आबादी मुस्लिम है, बाकी बची पाँच फीसदी आबादी में अन्य धर्म के लोग आते हैं। इस सीट की पैंसठ फीसदी आबादी शहरी क्षेत्र और पैंतीस फीसदी आबादी ग्रामीण इलाके में रहती है। कुल आबादी का दस दशमलव शून्य एक फीसदी जनजाति है और शून्य दशमलव सात फीसदी दलित वर्ग से हैं। जातीय समीकरण की बात करें तो किसी भी चुनाव में यह एक बहुत ही बड़ा फैक्टर होता है और अगर वाराणसी सीट पर जातीय समीकरण की बात करें तो यहाँ सबसे ज्यादा लगभग दो लाख वोटर्स कुर्मी समाज के हैं। इस समाज का सबसे ज्यादा असर रोहनिया और सेवापुरी इलाके में है। इस सीट पर दो लाख वैश्य वोटर्स भी हैं जो नतीजों पर सीधा असर डालते हैं।
कुर्मी और वैश्य समाज के बाद ब्राह्मण और भूमिहार वोटर्स भी वाराणसी में अच्छा खासा वोट प्रतिशत रखते हैं। यादव और मुस्लिम समुदाय के वोट भी इस सीट पर चुनावी नतीजों के परचम को हिलाने का दम जरूर रखते हैं। इस सीट पर यादव समाज के एक लाख वोटर हैं। यादव वोटर से इतर इस सीट पर कुल तीन लाख वोटर ओबीसी समुदाय से भी संबंधित हैं। चलते चलते आपको ये भी बता दें कि वाराणसी संसदीय क्षेत्र 2014 के बाद से ही पूरी तरह से राष्ट्रीय राजधानी का केंद्र बिंदु बना हुआ है। इस सीट से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस बार फिर तीसरी बार मैदान में हैं। इस सीट पर अब तक सत्रह बार लोकसभा के इलेक्शन हो चुके हैं, लेकिन अब तक एक बार भी ऐसा नहीं हुआ जब यह सीट सपा या बसपा के खाते में गई हो। इस सीट पर सबसे ज्यादा कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के ही उम्मीदवार जीतते आए हैं। देश और दुनिया की तमाम ऐसी ही खबरों से अपडेटेड रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। पसंद आया हो वीडियो तो लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय देना बिल्कुल ना भूलें। शुक्रिया।